मुझें आप देखे इस पे स्लाइट रिटोरियल आज हम बात करने जा रहे हैं इंपॉर्टेंस आफ क्वालिटी एस्वारेंस इन एस्टी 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 में क्या महत्तु है इसके बारे माँ चल्चा करेंगे तो आपको मैंने HDLC के बारे मालेड़ी इप इछली वीडियो में बता चुका हूँ उसके बाद मैं आपको HDLC के बारे में और भी बहुत सारी चीज़ें जो इसके इसके इंपॉर्टेंस क्या है है HDLC डेलोग के कहते हैं फैसिबिलिटी स्टेडिस क्या होता है प्लाविंग क्या होता है ठीक है इनिशल स्टेज पर क्या क्या करते हैं उसके अलाबर रूल आफ सिस्टम अनलिस्ट क्या होता है इस तरह से हमने लगभग आपका इसके इस्टम अनलिस्टेटने दिजञांप जो सकी अबसुखन होता है कहां प्रीस तक बयभग है उसकी फिस्टम श Bowl क्या है प्रोशक्रोप होता है यह कॉन्ड़ग कॉन एक प्ररेस होता है यह कॉन् Brendan ब опять छिस सबर्कर होता है और तो हम आपको बिसकली आज की वीडियो में ही बताएंगी कि quality assurance है HDLC में ऐसे यूज के जाता है, तो चाहिए स्टर्ट करते हैं सबसे तरह तो Software quality assurance इसको सबसे बोलते है SQA, क्या बोलते है? SQA, ओके, यह basically जो यूज के जाता है वो डेवलप software quality Software quality को developed हुआ है, उसकी quality को check करने के लिए, कौन सा method यूज हुआ है, कौन सा ऐसा process है, वो यूज हुआ है, उसको checking करने के लिए ठीक है, वो सारी चीज़ चेकिंग करता है, यह तो आपका development software की quality, method और उसकी process क्या software error free है कि नहीं, इसमें error तो नहीं है किसे प्रकार का कोई debugging करने पर है, बग बग तो नहीं आ रहा था, अगर इस प्रकार के problem है, तो उन सारी चीजों को भी यह check के आता है, इसमें deliver on time, जो software develop हुआ है, वो time पर deliver हुआ है, यह नहीं हुआ है, इन बजर्ट में develop हुआ है कि नहीं है, उसके अलावा इस software के performance quality है, वो कितने label तक की है, हर्चो की हर्ची के एक label होता हो, तो किस label के high performance software है कि नहीं है हमारा, जो हमारी basically कुछ criteria होती है, जो कि आपका SQA label पर होना जलूरी होता है, इसमें software qualities होती है, software qualities दो प्रगार भी होती है, कि एक्स्टरनल और इंटरनल, एक्स्टरनल का मतलब होता है कि आपके software को जो user use कर रहा है, वो उसको कितने enjoy कर रहा है, उसके कितने interact कर रहा है, उसका interference, user friendly है कि नहीं, वो सारी चीज़े हमारी किसमें आती है, एक्स्टरनल में, उसके user का experience जो basically होता है, वो total हमारा external software quality हो, और internal software quality में क्याते है, कि आपका जो code है, जो आपने source code यूज किया है, programming technique यूज किया है, basically वो readable है कि नहीं, independent है कि नहीं, दूसरे के दोरा modify किया है सकता नहीं, या फिर हम पढ़ सकते हैं कि नहीं, basically वो internal code dependent हो कि क एक्स्टरनल में user experience अच्छा होना चाहिए, okay, उसके बाद हम बात करते हैं, basically इसके वोए का importance क्या है, इसके importance क्या होती है, तो सबसे पहला दी importance होता है, quality factor specifications, software की qualities की क्या-क्या specifications है, कि स्पेस्पेस पे हमें उसको check करना है, उन चीजों को हमारे process में check हैं, सबसे पहला है, easy of use, तो हम software को use करने में easy हो, ऐसा नहीं हो, basically कई software ऐसे होते complex होते हैं, कि उसको normal person उसको use करने के लिए, कापके उसको tutorial देखना पड़ता है, video देखना पड़ता है, तो ऐसे चीज़े नहीं हो, basically आपके software हो, बहुत सिंपल हो, और उसको use करने में कोई ऐसा complex issue नहीं हो, जो आप, insert करना हो, photo drag करना हो, तो properly जो icons होते हैं, वो आपके properly होने चाहिए, कहां लगे, कहां यहां से हमें यह action perform करना है, कहने का मतलब यह है, कि use करने में easy हो, जादा difficult नहीं हो, installation में भी जादा problem नहीं हो, तो यह सारी चीज़ों को ध्यान में रहते हो, easy to use, ठीक है, उसको को कोई यूज कर सके, simple tutorial के दुवारा, जैसे हम लोग कोई भी software किसी से बनवाते हैं, या पिर हम कोई android है, यूज करते हैं, तो हम यह चाहते हैं, को यूज करने के लिए, ज्यादा हमें complex problem फिलना हो, हमें easily, हम उन चीज़ों को access कर सके, तो हमें जोची easy मिल जाती है, हम उन च चीज को ज्यादा enjoy करते हैं, तो हमारे software में basically ही होना चीज है कि customer को या client को जो हम software दे रहे हैं, वो बहुत ही use करने में easy हो, जिससे को उसे problem नहों handle करने में ना कुसको को operator रटना पड़े, okay, दूसरे चीज हमें चीज है design, software की design है, वो basically ऐसी होने चाहिए कि alien होने चाहिए, ना ज़्यादा contrast, ना ज़्यादा rhythm में सब, ना ज़्यादा तडग भडग track करना, फिर आपका ऐसा design हो कि ये बतलब हो friendly ना हो आपके system, so तर design basically elegant, साफ सुतर है और readable होने चाहिए, दूसरे चीज हमारे ये basically responsive होने चाहिए, कि हर device पे gadget पे ये आपकी खुल सके, ठीक है, mobile version हो आपके tablet या फिर आपका system पे हो, सब पे हो, वालिट काम कर सके, इस हिसाफ से design पे basically ध्यान देना चाहिए, कि हमारे यूजर friendly back-end, front-it, दोनों type कर design है, उससे हमें, जो भी client है, client का फूरा work, उसके design पी होना चाहिए, क्योंकि design के through you account, access होना है, उसके result रॉप्त करना है, तो designing पे हमें जड़ा देने, the well design, okay, पहला कहता है, easy of use, use करने का आशानी से use होना चाहिए, तो असानी से use होगा, जब वो design में सही रहेगा, okay, उसके बाद speed, software हमारा speed, उसकी अच्छी होना चाहिए, ऐसा नहीं है, कि speed उसकी slow हो, click करने पे उसका action perform होने में time लग रहा हो, इस पे समस्या नहीं आने चाहिए, हमारा software basically एक low configuration पे, low specifications पे उसको अच्छे से चलना चाहिए, और वो किसी भी system पे, basically independently, वो किसी भी system पे install होके और run कर सके, quick access हो, time जाज़ा ना ले, ना database fetch करने में, या हमारा report generate करने में, तो ये जीज़ों कर चाहिए, तो software में speed होने चाहिए security, security का मतलब होता है कि हमारा software जो, हमने जो develop किया हुआ है, वो software में basically security purpose से हमें encrypt or decrypt, दो चीज़ों को यूज करना चाहिए, पास्पर प्रोट्रेक्टेट होना चाहिए, उसके बाद login ID होने चाहिए, basically administrator label पे, अलग-अलग label पे, administrator label को सारी security प्रवाइड करने चाहिए, ज तो यह जो facilities हमने बताई है, वो हमारे security होना चाहिए, साथ में software totally हमारा source code encrypt होना चाहिए, नाटी किसी के दूसरे के दुर्यूज करने के लिए ऐसा open source नहीं होना चाहिए, तिकुल मिला कि security based हमारा software बहुत जुरूरी होता है, जहांता है, अगर online software की बात है, online applications है, तो उस चाहिए, इसको SSL बे उस गरना चाहिए, जहां पर और वेबसाइट को वे पोर्टल को basically अच्छे से application package को secure कर सके है, जिससे कि हमारे malware होए, theft होए, या फिर किसी type की other resources जो आपको hack करने की या फिर निक साम जाने के काम करें, उन चीजों से आपका software बचा रहे है, और सुचा जुचे चलते है मारे software में कोई issue ऐसा ना है, जिससे कि वो error आजा है, जिससे कि आपको, basically हमए software जब आपको, किसी को देना हो तो से पहले हम उसको check करना चाहिए, किसी प्रकार की error ना हो, चाहिए compiler कि आपकार की error, so error तो ना हो, error-free होना चाहिए, पूर्टेबल पूर्टेबल का मतलब यह होना चाहिए व्हुशाओं किसी भी शिस्टेम पर इंडरिनलिटी वह रन कर सके इसके लिए ऐसा नहीं किसी प्रक्रिफ रधिए इस ट्राइब का स्पेसिफिकेशन होना चाहिए इसमें किसी प्रकार का कोई चेक ने आया है आपका quality चेक ने बीना आपको निकवट करना चीज़ है हर लेबल पर चेक कर दीजिए चाहे वो coding लेबल हो चाहे डिजाइडिक लेबल हो ठीक है उसके बाद उसको आपको देना चीज़ है इसमें कि अब इस चेज़ करा चीज़ो को चेंड़ में करने के लिए आप उसको मेंटन करने के लिए इसा नहीं है कि वो मैंटनी ना चाहिए तो आपको एक ऐसा इंट्रफेस को करना चीजह जहां पर वो अटिटिन कर सकता रेडियाबिलिटी इसे लोग समझ सकें तो रेडियाबिलिटी इसे लोग असानी से पड़ सेगा और आपके सॉर्स कोड के बारे में भी जान सकें कि आपने क्या लिखा हुआ है तो प्राफर कमेंट्स कर गाया है तो प्राफर कमेंट्स कर भी जान काडिया है तो फौल डाकुमेंटेशन्स और कमेंट्स के साथ आप सॉर्स कोड को डीजान करना जाए है इसे कि उसमें रिडिबिलिटी रहती है लोग उसको समझ सकें जो भी डेवलोपर है उसको आप कड़ सकें को क्या लिखा हुआ है इनके सब इस अब आती है जब सब्सक्राइट की आपने सपोर्ट देना बन करती है और सफ्टर मों को इसी उजा लिए और वह आपको नहाग करता है तो अगर आपने प्रफट को ससे मठेट कीशिया हुआ है तो इस समय उन चीजों के लिए जो अब्ला डेवलोपर है उसको उस आसानी होती है पूरी तरह सारे फंक्शन जितने हो प्रापर ली काम कर रहा हो तो आपको चेकरने चाहिए एक तुजेट को सारे फंक्शन लेटली काम कर रहा हूं तो अपुल मिला गए हमारा quality खक्रश प्रस्फिकेशन पर इसके बाद चेकरने के बार यहां सब्सक्राइब प्रोसेस में सौफ्टर टेस्टिंग इंप्लिमेंटेशन फिर सौफ्टर का टेस्ट किया जाता है आला लाग पर पिसकी टेस्टिंग होती है ठीक है टेस्ट होने के बाद उसके बाद मारा इंप्लिमेंट यहां सब्सक्राइब आपको टैमिंश में और हैं तो मेंटिनेंस और सपोर्ट बहुत चुरूरी होता है सपोर्ट आप आप टैलिफोन नीट हो या तो फिर आप इमेल के थूर्ट या पर स्ट्नलि जाग तो वहां पर ऑन दा साइड तो तो तीनों चीजों को आपको ध्यान रखना होता है में अपर कोनके कालिटी एश्रेंस कितने लेवल में काम करता है सब्सक्राइए किलेल एक कर एसमें क्षेकली से चीमिन का चाहए बेटेट कोडिंग प nettrasianne का कमेंट इसके किया है यह हमारा लेबल में ब्रेसे यह होता है suck होता है सारे कंपाइल कर रहे हैं, सारे लिंक और ये सभी platform पे, सभी operating system पे basically run कर रहे हैं कि नहीं और उनके compatible हैं नहीं कि नहीं है सारी चीजिए हैं हमारी compilation ये linking में check होची है L3 में हमारा होता है routine running, okay routine running में कहा होता है run properly in situation किसी भी situation में होना ऐसा नहीं हो कि उसके लिए particular हमें अलगी special specification चाहिए यह किसी भी condition में हो को कंडिशन सर्टन ऐसे इस पर ज़्यादा वह करें चाहिए कम और यह कुछ नहीं कहां ज़ुदा करने पर यह चीज़ साफ्ट अमार रेश्ज मुदा होजाए यह करें तब अब हमना करें तो हमें अइसा वनानना चाहिए जो हम यहां तो हैवी वख करें यहां फिर लाइट वो सारे वॉर्क फेस्ट में काम अच्छे जगर है उसके बाद performance test लास्ट में क्या होता है कि आदा software के performance जो भी क्या है इसकी performance करसी है performance है कि उनकी testing होती है यह हमारा L1, L2, L3, L4 यह level of quality assurance होता है अब रखी बात की objective of the SQA क्या होता है system quality of assurance का objective का objective क्या होता है तो दिस यह होता है basically कि monitor करना कि software development जो हुआ है वो किस process सुरूआ है और वो कैसा process हुआ है कौन-कौन सा method यह उस किया हो है implementing standard procedure क्या software implement किया गया है उसमें क्या standard procedure को follow किया गया है कि नहीं किया गया है और हमारा quality assurance का basically result आता है उसको publicly notify किया गया है कि नहीं सारी चीचा तो कुल मिलाके हमारा software importance of quality assurance in HDLC यह हमारे chapter में आज की वीडियो हमने यही चीज था जो कि software की quality के बारे बताया गया कि वो कैसे basically quality को software की quality हो कैसे check करते हैं तो चलिए को quick result revise करते हम आपको बता रहते हैं कि software quality assurance SQA इसका basically mean जो काम होता है develop software quality method and process checking error free deliver on time in weather and high performance software quality external internal okay उसके बाद importance क्या होता है quality factor specification software testing implementation और maintenance support उसके बाद test level of quality assurance L1 code work through L2 compilation and linking L3 routing and running और L4 performance test objective of SQA तो आज के topic में हमने basically आपको importance of quality assurance जो के sort में SQA बोलते हैं उसके बार में आपको बताया तो आपको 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 पसंद आया होगा कर दो को कर दो हो कि आपको आपको कर सただरो को कि एक आपको आपके बहा है ऊतरी है तार्री ट्में उसान score झाल झाल